हम जब बाहर आते हैं तो कई चीजों को नहीं दिखाते हैं तो उस चीज को मैं बता रहा हूँ फिर से मेरे ब्लोग में स्वागत है आप सबका और अभी मैं अपने काम पे हूँ और लगबग लगबग जबर्जस्थ ठंडा है नमी मुंबई में भी तो चली आप आज कब ब् स्क्राइबर हैं मेरे भाई लोग बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का मैंने बहुत दिनों से वीडियो नहीं डाला चलते हैं अपने काम को सुरुवात करते हैं तो मैं क्या काम करता हूँ वो बताऊंगा और कुछ चीजे बताऊंगा चलिए अभी ठोड़ा गारी स् बहुत जबर्जस दिखता है देख रहे हैं और हम बजी वहाँ पे जाएंगे मेरे दो तिन दोत लोग हैं उनको काम पे छोड़ना है उनके हैं क्योंकि वह चलाते हैं पोक लेना है चले अपने भाई लोग आ गये हैं निकलते हैं जो एक उरन के लिए है यहां से जो सब्सक्राइब कर लिए है यहां सब कुछ चेक कर लिए यार वड़ दिया इनको अभी फिर से में रिटान जाओंगा अब बावार क्योंकि अभी काम हो गया थोड़ा सा कम चल रहा है तो इनको सिर्फ छोड़ना पड़ता है तो इस फिर से रिटान जाओंगो वहीं पर बामन नूगरी साइड में यो कि अभी भाई ने वो पोकलेन साप कर रहा है हमारा जो हेलफर है तो वो साप कर रहे हैं सा और तून चीजोंको दोड़ा दिखा रहु है स्टो खुछ चीज हैं जो सीखने को मिल सकता है तो चली है अभी इनको छोड़ दिया हूं तो भी मैं जा रहों पावंद नूगरी साइड में वहन से कुछ और भी काम हो सकते है मुंबई सीधा ठाना सीधा फूने सीधा लेकिन ओलवे के लिए लेफ तो अभी हम फूलवे वाले रोड में दोस्तो अगर मुंबई में गाड़ी चला रहे हैं तो पहले तो मुंबई के ट्राफिक से आप परसान हो जाएंगे और मुंबई के ट्राफिक इतने होते हैं और मुंबई के ट्राफिक को से चलना और मैं सुबह से ही इतना बीजी हूँ मतलब रुका नहीं हो अभी थोड़ा खानव अगे रखाया उसके बाद भी मतलब ऐसे सा काम आ रहा है कि मुझे रुकने के लिए मावका ही नहीं मिला तो मैं कंटीनिव अभी समझी ट्राइब करी रहा हूं आगर ब्रीज तयार हो रहे हैं इसलिए भी थोड़ा सा ट्राफिक हो गय रहोता है जैसे बाद ट्राफिक तो नहीं होना चाहिए क्योंकि नवी मुंगई में बहुत सारे ब्रिज तयार हुए और उसके वज़े से ट्राफिक से बहुत बच जाते नहीं तो जिस रोड में आ और जो आपाते हैं और जो अभी फिलहाल यह रोड है जो उरन के लिए निकाल रहा है जैसा यह रोड थोड़ा जाम हो जाता है कभी-कभी क्योंकि फिलहाल यह वण वे जैसा है सिंगल रोड क्योंकि इसी से आना जाना होता है पूरे दिन दोड़ भाग करके अभी मुझे लगो इतना गाड़ी दर उधर दवडाया पहली बार और और इस वीडियो से मैं आपको यही बतानी कोशिस किया हूँ तो मेहनत कितना होता है और मेहनत जब करते हैं तो हम कुछ चीज को पाते हैं बहुत अइसा कोई चीज नहीं है दुनिया में जो बीना मेहनत का मिलता है त तो बहुत बहुत धन्यवाद इस वीडियो को देखने के लिए यह से मेरे ब्लोग डेली आएंगे और अभी मैं गाड़ी खड़ा कर दिया हूँ और जारम गाड़ी खड़ा करके क्योंकि यहां से एक डेड़ किलोमीटर दूर में रहता हूँ तो चलिए फिर मिलेंगे अब तक के लिए बाए बाए थैंक यू वीडियो को देखने के लिए